सब्सक्राइब तो वाइब इंस्टिटूट और इंट्रनेशनल एजुकेशन्स अबाउट कम्प्यूटर्स एंड टेक्निकल सांग गाइज इस चैनल्स पे सुबह 10 बजे टेक्निकल वीडियो अप्लोड होते हैं और साम 7 बजे प्रोग्रामिंग वीडियो अप्डेट होते हैं सो काइंटली इस टाइम पेस्टे करें चैनल्स पे तकि आप वीडियो का लाव उठा सकें गाइज इमेज को एडिट करने के लिए आप फोटेशॉप साफ्टेर का उप्योग करते हो फोटेशॉप में अगर आप प्रोफेशनल नहीं हो तो इमेज को आप परफेक्ली एडिट नहीं कर सकते हो इसलिए मैं एक simple software recommend कर रहा हूँ जिसकी मदद से आप अपने photos को professional रूप से edit कर पाएंगे Software का नाम है Portrait Pro इस software का download link आपको description में मिलेगा kindly आप वहाँ से download कर लेना Download करनी के बाद installations में आपको problem आएगी इसलिए मैं आपको install करके बताता हूँ कि कैसे install करनी है simply setup file पे आप click करोगे और install कर लोगे कुछ इस तरह से install होने के बाद आप software को open नहीं करोगे installation होने से पहले इसकी जो registry file है उसे run करनी होती है simply आप इसे close कर लो अगर आपका operating system 64 bit है तो आप इसे open करो या x86 यानि की 32 bit है तो इसे open करो मेरा operating system 64 bit है simply मैं first file को run कर दूँगा कुछ इस तरह से और yes करके ok पे click करूँगा फिर second file run करूँगा yes करके फिर yes पे click करके ok करूँगा ok अब मैं software को open कर सकता हूँ software open हो चुका है जिस image को आप edit करना चाहते हो उस image को आप open करो suppose that मैं काम करता हूँ इस image को चूज कर लेता हूँ और open करता हूँ wait करो कुछ process होगा उझे आप process होने दोगे ok इस software की सबसे important बात ये है कि software में आपके face के सारे element अलग हो जाते हैं इसकी वज़ा से आप क्या कर पाते हो eyes पे अलग makeup कर पाते हो nose पे अलग lips पे अलग photoshop में बहुत problems जाती है nose को select करने में eyes को select करने में eyebrow को select करने में इसमें आपको select करने की कोई ज़रूरत नहीं है ok simply female face है तो आप female पे click कर लो और कुछ process होने दो wait करो system के configuration के अनुशार ये समय के अनुशार progress हो जाएगा ok so progress complete हो गया so ये आपका before photo है ये आपका after photo है simply यहाँ पे make up करने का और control करने का साड़ा options है आप choose करो first options और change करके देखो किसे क्या बदलाव होता है सबसे पहला है face shape face shape का मतलब है ये जो face है इसकी आकार में आप बदलाव कर सकते हो ध्यान से देखना इस face पे जब मैं drag and drop करूँगा तो face के आकार में बदलाव होगा कैसे बदलाव हो रहा है ok अगला है आप eyes में बदलाव कर सकते हो यहाँ से आप ध्यान से देखो eyes जैसा भी उसमें अलग-लग प्रकार का में बदलाव कर पाऊँगा ok अगला है eyes finding अगर eyes खुला है या बंद है तो उसको maintain करने के लिए मैं eyes widening का यूज करूँगा mouth shape अगर आप mouth के shape में बदलाव करना चाहते हो तो इसका उप्योग करोगे pump lips अगर lips बंद है या खुला है तो उसको maintain करने के लिए आप इसका उप्योग करोगे nose में कोई बदलाव लाने के लिए आप इसका उप्योग करोगे neck में कोई बदलाव लाने के लिए आप इसका उप्योग करोगे जैसे neck बैठा हुआ है या उठा हुआ है तो इसको maintenance आप कर सकते हो lens correct यानि की perfect shape में लाने के लिए face को lens correct का use करते है head forward suppose that की garden बाय दाय घुमा हुआ है या नीचे की तरफ इधर उधर हो गया है तो उसको आप maintain कर सकते हो इसकी मदद से इस option का काम जब खतम हो जाए तो simply आप यहाँ पे click कर देना अगला option आपके सामने appear हो जाएगा skin smoothing control skin के reflections को maintain करने के लिए आप इनका use कर सकते हो जैसे eyes के नीचे blackheads है wrinkles है face पे pimples है तो आप उनका उपयोग कर के देखोगे मैंने इसका उपयोग अभी नहीं किया है इसलिए अगर मैं इसका उपयोग आपको समझाओ तो मुझे problems होगी समझाने में तो मैं इसको height कर देता हूँ अगला है skin lightening and controls simply आप यहां से light का effect यानिके brightness contrast को maintain कर सकते हो तो guys इसमें जितने भी options हैं आप खुद से करके देखोगे सारे options common हैं अच्छी तरह से आपको समझ भी आ जाएंगे बैतरीन software है आप इसका उपयोग करो और जितना ज्यादा समय invest करोगे आप उतना perfect makeup कर पाऊगे जो काम आप photoshop से करते हो शारे काम आप इसमें कर पाऊगे guys अगर आप complete website development और job की training लेना चाहते हैं तो इस video के नीचे description में आपको एक link मिलेगा आप उस link पे click करके website को कैसे develop करते हैं और job की regarding interview का preparation कैसे करते हैं इन सारे चीजों को achieve कर सकते हैं वीडियो में perfections लगा हो तो वीडियो को like कर दे अपने friends में share कर दे कोई problems या curious है तो kindly मुझे whatsapp पे join करे या comment पे write करे So kindly मेरे teaching experience को promote करे मेरे channels को subscribe करना ना भूले और subscribe करने के बाद bell button पे click करे So stay tuned to our channel guys Thanks for watching my video Have a great day Subscribe to WAP Institute And get the international educations about computers and technical science